ओम शान्ते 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 ओम ठेरिये क्या हुआ पुजारी जी? आप मंदिर में ऐसे वस्तरों में प्रवेश नहीं कर सकते पुजारी जी इन कपड़ों में कमी ही क्या है? मंदिर में प्रवेश करने के लिए साधार रवस्त और सर पर कपड़ा होना चाहिए लेकिन मंदिर में अब तो ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ तिर पे आप बैस ना करें, मंदिर का यही नियम है, आप यहां से जाएं लेकिन पुजारी जी अनूब भीया उस पुजारी ने न मुझे मंदिर में नहीं जाने दिया उस पुजारी की इतनी हिम्मत की मेरी भेन को मंदिर में नहीं घुषने दे रहे आज तो उस पुजारी को यही बताऊंग वा मैं मंदिर में क्यों ना जाने दिया पुजारी को तैने पूछा सोनिया क्या बात है क्यों ना मंदिर में जाने दिया पुजारी ने भहिया पुजारी ने बोला कि तुम इन कपड़ों से मंदिर में नहीं आ सकती तो कोई बात ना कपड़े चेंज करके चली जा कुझा बन खूंप लेकंगो मुझे बताने वाला कि में कैसे कप्ड़े पहने मंदिरु कि अरे तुम कभी कि दिस्कों में जाते हो ता मोडर्नyor कपड़े पहने कई जाते हो ना अरे तुम जिम में एक्सरसाइज करने जाते हो तो वह भाल लिखा हुआता है ना कि चपल में अंदर आना अलाउड नहीं है अरे तुम स्कूल में जाते थे ना तो प्रोपर यूनिफोर्म में जाते थे क्यों? क्योंकि स्कूल के अपने रूल थे वैसी मंदिर का भी अपना रूल है अरे तुम कभी भ्यासादी में जाते हो तो वैसी कपड़े पहन के जाते हो ना जैसे भ्यासादी में पहने जाते है फिर मंदिर में सादारन कपड़े पहनने से क्या दिक्कत है? अरे मंदिर के भी अपने कुछ नियम होंगे, कुछ कायदे होंगे, हमें उन्हें पोलो करना चाहिए और क्या ही फरक्स पड़ जाएगा अगर तू साधान कप्डेर सर पे चुन्नी रख के चली जाएगी तो और रोहित कभी भी जल्दबाजी में फैंसले नहीं लेने चाहिए भाई, सोच समझ के लेने चाहिए पन्दी नमस्कार पन्दी जाएगा अगर तू समझ के लेने चाहिए